Welcome friends, Prime Telecom में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं MI Redmi Note 6 Pro mobile है ये, और इसके अंदर जो problem आई है कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ऊपर इसके अंदर जो है आपको sim वाला ऑप्शन है उसमें sim दिखाई नहीं दे रही होगी। यहाँ पर इस तरफ no service लिखा हुआ है, इस तरफ जो है इसकी जो insert sim वाला ऑप्शन है, यानी कि sim इसने डिटेक्ट नहीं किया है। जबकि देखिए मैं आपको दिखाऊं, इसके अंदर मैंने एक sim है वो लगा रखी है। ये देखिए आप देख सकते हैं एयरटेल की sim मैंने इसके अंदर लगा रखी है और इसमें जो है sim को डिटेक्ट ये नहीं कर रहा है, no service. और देख सकते हैं आप insert sim का ऑप्शन है वो इसके अंदर साफ साफ दिख रहा है। तो ये MI Redmi Note 6 Pro mobile है और जैसा आपको मैंने बताया sim की problem है इसके अंदर, ये sim को डिटेक्ट नहीं कर रहा है। और देखिए इसकी सेटिंग्स को ओपन करके मैं आपको इसका ये baseband वाला जो ऑप्शन है ये भी चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप baseband वाला जो version है unknown दिखाई दे रहा है, baseband version ये unknown दिखा रहा है। देख सकते हैं आप साफ साफ baseband version unknown इसके अंदर आया हुआ है। तो ये problem है इसके अंदर। IMEI number है वो इसके ठीक है, देख सकते हैं आप। तो problem है कि sim लगाने पर भी sim को डिटेक्ट नहीं कर रहा है और sim इसके अंदर कोई भी लगा लीजिए नहीं चल रही है। तो ये इसके अंदर problem है, तो इसको हमें कैसे ठीक करना है आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, आपको बताते हैं कैसे हम MI Note 6 Pro mobile को रिपेयर करेंगे अगर उसके अंदर इस प्रकार से problem आई हुई है। तो चलिए सबसे पहले जो इसको हमें ओपन करना होगा, जो मैं आपके सामने फटाफट कर देता हूँ, उसके बाद में इसको कैसे ठीक करना वो भी आपको लाइव दिखाऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स देखिए, इस प्रकार से जो है हमें इसे ओपन कर लेना है, जैसे मैंने आपके सामने किया है। इसकी बैटरी है, इसको हम हटा लेंगे। देखिए बैटरी को हटाने के बाद में यहाँ पर एंटीना वायर है, इसको भी हम हटा लेंगे। अब ये करने के बाद में जो इसका network सेक्शन है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसका, तो हमें यहाँ पर से इसे ओपन कर लेना है। और देखिए जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे आपको यहाँ पर ये ic दिखाई देगी। इसका नंबर भी मैं आपको बता देता हूँ। ये आपको मिलेगी sdr660003। आपको क्या करना है, आपको बस सिंपली या तो इसको रिवॉल्व कर देना है या फिर आप इसे change कर देंगे। ये sdr660 IC है, इसको हम सिंपली यहाँ से change कर देंगे। तो चलिए इस प्रोसेस को भी शुरू करते हैं। देखिए मदरबोर्ड को मैंने बाहर नहीं निकाला है, यहाँ पर एंटीना लगा था वो मैंने हटा लिया है, बैटरी हटा ली है, और यहाँ पर भी जो हमारा ये नीचे वाला एंटीना लगता है ये मैंने हटा लिया है। साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो स्टील का कवर है वो लगा हुआ है, तो हमें इसे निकालना है, तो इसलिए मैं इसे बाहर नहीं निकाल रहा हूँ। हीट है हमारी बस यहीं पर इसी के अंदर सीमित रहेगी इस एरिया में, तो कोई problem नहीं होगी। लेकिन अगर यहाँ पर आप एंटीना नहीं हटाते हैं तो आपको पूरा मदरबोर्ड बाहर निकालना पड़ सकता है। तो चलिए अब ये जो ic है इसको हम change करते हैं। sdr660003 number की ic है ये, इसको हमें change करना है। आप चाहें तो रिवॉल्व करके भी देख सकते हैं, नहीं तो हम इसे change कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये पूरी प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं फटाफट ये ic है इसको change कर देता हूँ। इसकी जगह पे हम दूसरी sdr660003 IC है वो लगाएंगे, जो मैं अभी आपको दिखा दूंगा। तो देखिए ये मेरे पास में यही वाली ic available है, ये ic है sdr660003। तो ये हम यहाँ पर देखिए इस प्रकार से लगाएंगे। तो चलिए प्रोसेस है उसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसे हम बाहर निकाल लेंगे।
सो फ्रेंड्स, जो ic थी वो हमने देखिए लगा ली है, देख सकते हैं आप, जो ic है वो हमने लगा ली है। अभी हम थोड़ा सा वेट करेंगे इसको ठंडा होने का, और फिर ठंडा होने के बाद में इसको ऑन करके चेक करेंगे। चलिए थोड़ा सा वेट करते हैं, इसको ठंडा होने देते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसको मैंने थोड़ी देर ठंडा कर लिया 2-3 मिनट के लिए। अब चलिए इसको चेक करते हैं कि हमारी जो problem वो सॉल्व हुई है नहीं हुई है। मैंने बैटरी को लगा दिया है यहाँ से, अब हम इसे ऑन कर लेंगे। तो बैटरी है देखिए वो लो दिखा रहा है अभी, सिम मैंने लगा रखी है, तो इसको हम चार्ज लगा लेते हैं साथ ही साथ। मैंने चार्ज लगा दिया, इसको दोबारा से ऑन करते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, चलिए इसको देखते हैं कि क्या हुआ है, चेक करते हैं इसे। और देखिए यहाँ पर आपको साफ साफ लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, could not find SIM 1, SIM 2 is set to your default mobile। इसको ओके करते हैं और यहाँ पर मैं ऊपर की तरफ आपको दिखाऊं तो देखिए, देख सकते हैं आप यहाँ पर network के दो सिग्नल आए हुए हैं। इसको मैं लॉक लगा के खोलता हूँ दोबारा, तो आप देख सकते हैं साफ साफ इसमें आपको ऊपर की तरफ एयरटेल दिखाई देगा लिखा हुआ। देखिए आप देख सकते हैं एयरटेल, और यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर दो सिग्नल के बार है वो आए हुए हैं। तो फ्रेंड्स, जो इसके अंदर problem थी, सिम नहीं डिटेक्ट कर रहा था ये, वो हमारी ठीक हो गई है। और देखिए आप देख सकते हैं मैसेज भी आ गया इसके अंदर, एयरटेल लिखा हुआ आप देख सकते हैं, साथ ही network के सिग्नल है। और देखिए यहाँ पर ये जब हम एंटीना लगाएंगे ये वाला, साथ ही इसके जो एंटीने हैं वो भी अटैच नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जिसका बैक पैनल उसके अंदर अटैच होंगे तो इसका पूरा network है वो आ जाएगा। लेकिन जो समस्या थी कि insert sim आ रहा था, लेकिन आप देखते हैं एयरटेल के अंदर जो सिग्नल के बाहर हैं वो भी आ रहे हैं और एयरटेल लिखा हुआ भी आ रहा है। तो हमारी insert sim की जो problem थी वो ठीक हो गई है। साथ ही अभी देखिए इसकी जो सेटिंग्स है उसको ओपन कर लेते हैं हम। सेटिंग ओपन करने के बाद में जो हमारा baseband unknown दिखा रहा था वो भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर हम सेटिंग्स में गए हैं और देखिए देख सकते हैं आप यहाँ पर आपको दिख जाएगा baseband version है वो भी अब आ गया है। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर जो problem थी वो हमारी सोल्व हो गई है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताएं। साथ ही इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही जो बेल आइकन है उसे भी आप प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे द्वारा डाली गई वीडियो आपको साथ ही साथ मिल जाए। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।